पहले में train movie explain करूंगे तो movie के start में हम इक wrestling team को देखते हैं जो New York आई थी अपनी wrestling championship के लिए उन मेंसे एक लड़का था जिसका नाम Todd होता है और वो अपना पहला match जीत गया था Todd की friend होती है Alex जो के match हार गई थी इसलिए Alex सोचती है के उसे wrestling छोड़ देनी चाहिए वहीं पर इनके कुछ friends भी थे और इनका एक coach भी था और साथ में coach का assistant भी अब Todd ने match में जिसे हराया होता है वो उसे party में invite करता है लेकिन Todd जो कि उस party में जाना नहीं चाहता था लेकिन उसका male friend पार्टी में जाने के लिए हां कर देता है अब क्योंकि कल का match दूसरे city में था इसलिए इने कल सुबह early morning जाना था इसके बाद वो लोग अपने हार्टेल में चले जाते हैं उनका coach उन्हें समझाता है के please 8 बजे सो जाना क्योंकि सुबह 7 बजे की train है तो हमें यहाँ से 6 बजे निकलना होगा लेकिन coach की बातों को ignore करें कि वो चारो friends पार्टी के लिए निकल जाते हैं लेकिन coach का assistant उन्हें जाते हुए देख लेता है लेकिन वो coach को कुछ नहीं बताएगा क्योंकि वो भी उनके साथ ही जा रहा था इसके बाद वो सारे party में चले जाते हैं जहां काफी time enjoy करने की बाद टोड उन्हें कहता है कि अब हमें चलना चाहिए लेकिन तभी उसकी बहस हो जाती है उसी लड़के से जिसने उसे party में invite किया था और वहाँ पर उनकी लड़ाई होने लगती है और इस लड़ाई की वजह से वो काफी लेट हो गए थे वो जानते थे कि ट्रेन में सो गई है इसलिए वो जल्दी से station पर पहुँचते हैं जहां पर कोज उनका wait कर रहा था बागी team जा चुकी थी कोज उन पर काफी गुसा होता है खास दूर पर अपनी assistant पर फिर वो कोज अगली train की बारे में पता कर रहा था लेकिन वहाँ पर English कोई समझ नहीं पा रहा था तब ही उनके पास एक lady आती है जो कि एक doctor थी वो बोलती है कि मैं आपकी help कर सकती हूँ वो कहती है कि जिस train में मैं जा रही हूँ वो आपकी destination पर भी जाएगी और tickets तो आपको train में ही मिल जाएंगे इसके बाद वो उसे train तक पहुँच जाते है फिर coach train के conductor से मिलता है जो अपने दो workers को उनके साथ बेचता है उनके seats दिखाने के लिए वो workers उनके passport मांगते हैं और वो भी अपने passport चुपचाप यूने दे देते हैं यहाँ पर उन्होंने passport देकर बहुत बड़ी खलती की क्योंकि train चलते ही वो उनके passport जला देते हैं यहाँ से हमें ये पता चलता है कि उनके साथ बहुत बुरा होने वाला है कुछ इसके बाद Alex की female friend वाश रूम जाती है यहाँ पर वो एक आदमी को देखकर काफी डर जाती है क्योंकि उसका आदा face जैला हुआ था उदर कोच की assistant को एक आदमी दिखता है जिसकी खांसी में खून आ रहा था अब वहाँ पर जितने भी passengers आये थे वो सारे rich थे जब कोच खाना कहा रहा था तब उसके पास वो ही lady आती है यानि वो doctor तब वो दोनों बाते करने लगते हैं अब कोच ने काफी drink कर ली थी और वो काफी नशी में था इसलिए वो doctor उसे कहीं ले जाती है इसके बाद हम कोच को एक room में देखते हैं जहां पर उसे torture किया जा रहा था उसकी चीर भाड़ की जा रही थी और ये room था torture room उधर वो चारों friends टूथ और डेर कहे रहे थे Todd को डेर मिलता है कि उसे train की आकर इसे तक जाकर वापिस आना है वो भी कपडों के बगार तब Todd करता भी ऐसे है और वो वहाँ से चला जाता है चलते चलते Todd एक ऐसे कोच में पहुंच जाता है जहां पर काफी अंदेरा था और जाहिर सी बात है ये बात काफी अजीब थी इसके बात उसे एक और कोच दिखता है जिसके अंदर वो जाने की कोशिश तो करता है लेकिन नहीं जा पाता क्योंके वो अंदर से लॉप था इसलिए वो वहीं से वापिस जाने लगता है लेकिन तब ये अचानक से उसके पाउं में एक केल चुप जाती है लेकिन जब वो वहां से निकलने वाला होता है तब ही वहांपर एक अजीब सा आदमी आ जाता है यारी वो अजीब हरकती कर रहा था अब 토ट को वो आदमी ढहीं ठीक नहीं लगता इसलिए वो से पीछे हटाने की कोशिश करता है लेकिन वो आदमी एक Rod को Todd के शोल्डर में गुसा देता है और उसे इंजर्ट कर देता है जिसकी वज़े से Todd भी होश हो जाता है काफी देर की बाद भी जब Todd वापिस नहीं आता तो Alex उसे डूणने जाती है उसे डूणते डूणते वो भी उस कोच तक पहुंच गई थी लेकिन Todd उसे वहाँ पर नहीं मिलता और तभी वहाँ पर वो कंड़क्टर आ जाता है और वो Alex को कहता है कि जाकर सोजाओ Todd वापिस आ जाएगा और अगर सुबह तक भी वो नहीं आया तो मैं डूर्णोगा उसे तब ये सुनकर Alex वहाँ से चली जाती है इसके बाद हम Todd को भी उसे torture room में लटका हुआ देखते हैं जहां पर वो डॉक्टर उसके साथ कुछ कर रही थी ऐसा करने की बाद वो डॉक्टर एक लेड़ी के पास जाती है जिसके बेटी की आइस खराब थी सुबह तक भी जब Todd वापिस नहीं आता तो उसके फ्रेंड्स कोच के पास जाते हैं लेकिन कोच तो दर्वासा खोल ही नहीं रहा था लेकिन तब ही वो दर्वासा तोड़ देती हैं और दिखती है कि कोच तो अंदर है ही नहीं और ना ही उसका कोई सामान है वहाँ तब ये देखकर उन्हीं परिशानी होने लगती है इसलिए Alex चिलाते हुए टोट को ढूरने लगती है लेकिन तभी वहाँ पर कंड़क्टर आ जाता है जो Alex को कहता है कि तो मैंसे मत चिलाओ मैं तुम्हारी फ्रेंड को ढूरन लूगा और तुम्हारी चिलाने से बागी पैसेंजर्स डर रहे हैं वो लोग कंड़क्टर की बात मा लेते हैं और चुब चाप एक जगा पर बैठ जाते हैं इसकी बार टोट का फ्रेंड एक लड़की के पीछे जाता है लेकिन तभी वो दोनों वर्कर्स उसे भी मार कर विहोश कर देते हैं और उसे भी टोर्चर रूमे ले जाया जाता है जहाँ पर वो दोक्टर किसी आदमी को उसकी बोड़ी की पार्ट दिखा रही थी फिर वो तिनों फ्रेंड्स डिसकस कर रहे होते हैं कि हमें कंड़क्टर पर ट्रस्ट नहीं करना जाये इसलिए वो खोदें टोर्ट को ढूरने के लिए चले जाते हैं एलेक्स की फिमेल फ्रेंड कंड़क्टर के रूम में चली जाती है जहाँ पर उसे पता चलता है कि उनकी पासपोर्ट तो जला दिये गए फिर वो वहाँ पर चेक करने लगती है तो उसे कुछ और पासपोर्ट मिल जाते हैं इतने ही दीर में कंड़क्टर भी वहाँ पर आ जाता है तब एलेक्स की फ्रेंड समझ जाती है कि वो भस गई है तब कंड़क्टर उसे भी पकड़ लेता है फिर एलेक्स और वो असिस्टेंट एक कोच में पहुँच गए थी लेकिन उनके सामने वाला कोच लॉक्ट था और उसके उपर खून लगा हुआ था इसलिए एलेक्स ट्रेंड के बाहर से होते हुए उसमें जाती है और दर्वाजा खूल दीती है ताकि वो कोच का असिस्टेंट भी अंदर आ जाए अब जहां पर वो आई थी वो असल में टॉर्चर रूम ही था उन्हें टॉर्ड मिल जाता है जिसकी आंखे निकाल ली गई थी लेकिन वो अभी तक जिन्दा था और वही पर टॉर्ड का मेल फ्रेंड भी था अब वो असिस्टेंट टॉर्ड के फ्रेंड को ले जा रहा था लेकिन एलेक्स उनके साथ नहीं जाती क्योंकि वो इस हालत में टॉर्ड को अकेला नहीं चोड़ सकती थी अब जाहिर है, Toad काफी तकलीफ में होता है और वो कहए रहा होता है कि प्लीज मुझे मार दो लेकिन अलेग्स ऐसा नहीं कर पाती लेकिन तब ये Toad का वो फ्रेंड उसे एक एक्स से मार देता है और उसे इस पेन से अजादी देता है अब Toad के friend ने ऐसा इसी लिए किया क्योंकि वो जानता था कि वो कितने तकलीफ में है असल में उसके भी body parts निकाल लिए गए थी उधर वो अजीब आदमी Alex की friend को train के उपर से ले जाकर उसी room में आ जाता है और यहाँ पर उन लोगों को आमना सामना होता है अब Toad का वो friend तो वहीं पर ही गिर जाता है लेकिन Alex और वो coach का assistant उस female friend को अपने साथ ले जाने की कोशिश कर रहे थे लेकिन वो उसी अपने साथ नहीं ले जा पाते अब Alex coach के assistant को कहती है कि हमें ट्रेंसी coach जाना जाये लेकिन वो assistant उसे ऐसा करने से मना करता है क्योंकि वो जानता था अगर वो ऐसा करेंगी तो मर जाएंगे तब उस आदमी से बचने के लिए वो एक coach में जाकर खुद को महाँ पर बंद कर लेती है लेकिन तबी रास्ते में एक टनल आ जाती है जितनी देर में टनल पार होती है वो जीब आदमी उनके पास आ चुका था और वो coach की उस assistant को पकड़ लेता है और अब सिर्फ Alex रह गई थी अब Alex जाती है passengers के पास लेकिन कोई भी उसकी help नहीं करता क्योंकि वो सबी जानते थे कि इस train पर क्या होता है पिर Alex की वो चारो साथी उसी torture room में थी टोड के friend की chest को काट कर उसका दिल निकाल लिया जाता है वही पर doctor की lab थी जहां पर ये दिल काम आने वाला था तब वो समझ जाते हैं कि हमारी साथ भी ऐसा होगा तब वो दो workers Alex से misbehave करने लगते हैं लेकिन Alex उनमें से एको मार कर वहां से भाग जाती है और वो एक जगह पर जाकर चुप जाती है और तब ए train military checkpoint पर रुकती है तब Alex समझ रही थी कि शायद अगो बच जाएगी लेकिन वो देखती है कि वहाँ पर तो सब ही मिले हुए हैं वो soldiers उनसे पैसे भी लेते हैं और साथ-साथ वो Alex की female friend को भी ले जाते हैं Alex की friend को वो उसकी आँखों के सामने ही लेकर जा रहे थी लेकिन वो कुछ भी नहीं कर सकती थी उसे बचाने के लिए यहाँ पर Alex की मारें में बहुत सारे सवाल गोम रहे थे लाइकी कौन सी जगा है, कौन सा स्टेशन है जहाँ पर उसकी friend को बेच दिया गया और क्या वो अपने friend से दुबारा मिल पाएगी या फिर ये लोग उसे जिन्दा चोड़ेंगे और जो ये लोग उसके साथ करने वाले हैं क्या वो सह पाएगी एलक्स यहाँ पर खुद को बड़ी मुश्किल से संभालती है क्योंकि एक एक करके उसके सारे करीबी लोगों को बड़ी बिरहमे से मार दिया गया और यहाँ पर वो ये भी नहीं जानती कि उसके साथ क्या होने वाला है असल में जंगल के बिलकुल बीचो बीच एक हास्पिटल था तब एलक्स बी ट्रेन से उतर कर उस हास्पिटल में जाती है जहां पर बहुत सारे पेशेंट्स थी और सारे रिच थी और वहीं पर उस खोच के असिस्टन्ट को भी बांदा गया था तब उस असिस्टन्ट को अजाद करके वहां से ले जा रही थी लेकिन तब ही उसे वो लेडी और उसका बेटा दिखता है जिसकी आंखे खराब थी और ये उनके सार्ट ट्रेन में भी थे लेकिन उस बच्चे की आईज अब ठीक हो गई थी और जब एलेक्स उस बच्चे को दिखती है तो उसकी आईस पहचान लेती है कि ये किसकी आँखे है असल में वो आँखें किसी और की नहीं बल्कि उसकी अपने फ्रेंड टॉड के थी और अब यहाँ पर मूवी का में प्लॉट रिवील होता है कि ये सब कुछ क्या हो रहा था इतनी देर से असल में ट्रेंड में जितने भी लोग थी मैंने आपको बताया था कि वो सारे रिच थे जो कि अपना ट्रेटमेंट करवाने के लिए इस ट्रेंड में आय थी वहाँ पर किसी को नया दिल चाहिए था तो किसी को नहीं आँख ही चाहिए थी और ये सारे चीज़ें उन लोगों को बहुत कम रेट में दे दी उस डॉक्टर ने असल में ये पेसिंजर्स को मार कर उनकी ओर्गन्स बेचते हैं ना सिर्फ बेचते हैं बलकि पुरा ट्रेटमेंट करते हैं तभी तो ये हॉस्पिटल जेंगल के बिलकुल भी जो वीच बनाया गया और ये ही वज़ा थी कि उनके पासफोर्स भी जला दिये गए और तो और उन्हें ट्रेन भी इसलिए नहीं मिली क्योंकि सब भी आपस में मिले हुए थे अब रिकॉर्ड के हिसाब से ये लोग पहले हॉस्पिटल से निकले और उसके बाद फिर पता नहीं कहां चले गए यानि रिकॉर्ड में ऐसा कुछ नहीं था कि उन्होंने कोई ट्रेन पकड़ी फिर एलेक्स और कोज का असिस्टेंट वहां से निकल जाते हैं और वो जंगल के रास्ते से आगे बढ़ रहे थे तब उस असिस्टेंट को महाँ पर बिठा कर एलेक्स आगे चेक करने के लिए जाती है लेकिन तब ही पीचे से वो वरकर्ज उस असिस्टेंट को मार डालती है अब एलेक्स का कोई भी साथी नहीं बचा और वो पूरी तरह से तूट गई थी लेकिन वो बहुत जिदा घुसा थी और उसे उन सब की मौत का बदला लिना था इसलिए वो दुबारा से उस ट्रेन में चली जाती है जो अभी तक वहीं पर ही कड़ी हुई थी इसके बार ट्रेन चल पड़ती है एलेक्स रिसाइट करती है कि वो इस पूरे ट्रेन को चला देगी ताकि इसमें काम करने वाले लोग भी मर जाए और वो भी जो यहाँ पर काम करवाने आये थे लेकिन उसका रास्ता रोकने के लिए वहाँ पर कंड़क्टर आ जाता है और यहाँ पर उन दोनों की फाइट होती है लेकिन लास्ट में एलेक्स उसे फांसी पर लटका कर मार दीती है एलेक्स ने अपने सारे करीबी को दिये थे इसलिए उसे कोई डर नहीं था अब या तो वो बदला लेगी या मर जाएगी वो हर जगा पे ट्रोल डाल कर आग लगाने ही वाली थी कि तब ही वो डॉक्टर वहाँ पर आकर उसे रोकती है वो उसे emotional blackmail करती है कि अगर तुम ऐसा करोगी तो बहुत सारी मासूम लोग मारे जाएगी तब Alex उसे पुछती है कि मेरे दोस्त मासूम नहीं थे क्या Alex उसकी कोई भी बास सुने बगार आग लगा दीती है जिसकी वज़ा से वहाँ पर आग लग जाती है और डॉक्टर भी जल जाती है फिर देखते ही देखते है पूरी ट्रेन में आग लग जाती है और अब वो ट्रेन जलते जलते ही आगे बढ़ रही थी तब Alex अपनी कोश को ट्रेन से अलग कर दीती है तब ही वो देखती है कि वो अजीब आदमी भी जल कर नीचे गिर गया है लेकिन जब वो उसे देखती है तो उसे पता चलता है कि ये वो आदमी नहीं है और तब ही वो आदमी पीछे से उस पर अटेक कर देता है तिर कुछ फाइट के बाद Alex उसे भी मारने में काम्याब हो जाती है अब इस तरह से उसने सब को मार कर अपने साथियों का बदला ले लिया इसके बाद हमें दुबारा से Alex दिखाई जाती है जिसने रैसलिंग नहीं छोड़ी थी बलकि वो टॉट के स्ट्रीम को आगे बढ़ा रही थी और इसी के साथ ही मुवी यहीं पर एंड हो जाती है और अब मैं एक्स्ट्रेंट करूंगी सेकंड मुवी यानि रबर को मुवी के स्टार्ट में हमें एक अकाउंटन दिखाया जाता है और उसके हाथ में काफी सारी दूर्बिन्स थी तब अकाउंटन और सबको वो दूर्बिन्स देता है फिर वो सारी लोग दूर्बिन्स से कहीं पर देखने लग जाते है इसके बाद सिन शिफ्टोकर एक जंकियार्ट पर आता है जहां बर हमें एक मामूली सारा टायर दिखाया जाता है लेकिन तबी अचानक से वो टायर मूफ करने लगता है ऐसा लग रहा था जैसे उसमें जान आ गई हो वो मूफ करता है और उपने उपर से मिट्टी हटाता है और फिर रोल होने लगता है फिर वो बड़ा इंज्वाई करते हुए आगे बढ़ रहा था वो काफी तेजी से वाइबरेट करने लगता है जिससे वो बॉटल तूट जाती है अब यहां से ये बात तो क्लियर हो जाती है कि ये कोई आम टायर नहीं है दोस्ति तरफ वो सारे लोग इस टायर को देख रहे थे जो वाकिए किसी सरकस का लोग दे रहा था फिर वो टायर एक बार फिर से अपनी पावर इस्तमाल करता है अब उसके सामने टीन की एक चोटी सी कैना जाती है जिससे वो बीच में से तोड़ देता है इसके बाद वो रोल करते हुए वहां से चला जाता है इसके बाद रात हो जाती है इसलिए वो टायर एक ट्री के नीचे जाता है और वहाँ जाकर वो रेस्ट करने के लिए सो जाता है नेक्स डे वो टायर फिर से अपने सफर पर निकल जाता है दूसरी तरफ वो काउंटेंट उन लोगों के पास आता है पिर से अब उस टायर को काफी प्यास लगती है इसलिए वो एक जगा पर जाता है जहां पर पानी खड़ा हुआ था और वो उसमें अच्छी तरह से बीग जाता है और तब यूस टायर के सामने एक चोटा सा रैबिट आ जाता है जो कि शायद उस टायर को अच्छा नहीं लग और टायर अपना अगला शिकार दूरने लगता है इस बार वो किसी इंसान को अपना शिकार बनाना चाह रहा था तब ही हम महाँ पर एक लड़की को देखती है जो कि अपने गाड़ी से जा रही थी उस लड़की की गाड़ी का कलर रड था उस लड़की को दीकर वो टायर टेजी से वाइबरेट होने लगता है जिसकी वज़े से उस लड़की की गाड़ी का इंजन खराब हो जाता है इसलिए वो वहें पर रुख जाती है और अब टायर उसकी तरफ जाने लगता है लेकिन इस बार उस टायर का प्लैन सक्सेस्फुल नहीं हो पाता क्यूंकि होता है और उसे काफी घुसा भी आ रहा था लेकिन तभी उसे वहाँ पर एक कव्वा दिखाई देता है और अपना घुसा वो उस बिचारे कव्वे पर निकालता है यानि उसे भी एक्स्प्लोड करके मार देता है इसकी बाद हम उसे ट्रॉक वाले आदमी को देखते हैं ज लेकिन उस पर ज़्यादा दिहान नहीं देता लेकिन टायर को तो घुसा था ना इसलिए वो उसे देख करते हैं जिसे वाइब्रेट करने लगता है पिर से जिसकी वज़ेसे देखते ही देखते उस आत्मी का सर भी एक्स्प्लोड हो जाता है बलास्ट हो जाता है इसलिए उसकी भी वहीं पर मौत हो जाती है जी हां बिलकुल वो टायर इतना चलाक है कि अपना बदला भी ले सकता है और अब वो उसकी तरफ जा रहा होता है जिसकी वज़ेसे वो टकराया था और वो होती है वो रेट गाड़ी वली लड़की वो उस लड़की की गाड़ी को एक हा को कॉल करके कहती है कि आज रात मैं हाटल में ही रुकूंगी इसलिए वो टायर भी इसी हाटल में ही रुक जाता है और टीवी देखने लगता है पिर अगली सुबह हो जाती है और वो टायर अभी तक टीवी ही देख रहा था यानि वो टायर सारी राट टीवी ही देखता रहा फिर हमें वो लोग दिखाया जाते हैं जो काफी दिनों से उसे टायर को देख रही थे और तब से वो भूके थे यानि उन्होंने कुछ भी नहीं काया था फिर अकाउंटेंट दिखाया जाता है जो कि अपने काम पर जाने के लिए बिल्कुल रेडी हो जाता है उसके रूम में हमें ऑस्टेंट को भी देख पाते हैं इसकी बाद उस अकाउंटेंट की पास एक कॉल आती है जिसमें वो कहता है कि सर परिशान ना हो हम है ना हम सब ठीक कर देंगे यानि हम आपका काम कर देंगे इसके बाद वो अपने साइकल पर बैट कर उन लोगों के पास जाता है और उन्हें वो आस्टेंट काने को देता है वो लोग काफी अजीब थे, काफी भूके भी थे इसलिए वो उस आस्टेंट को किसी जानवर की तरह खाने लगते हैं बड़े ही अजीब तरीके से लेकिन वहीं वीलचीर पर बैठा हुआ एक आदमी उस आस्टेंट को नहीं काता बलकि वो दूर्बिन से टायर को देख रहा था पिर हमें उस होटल का सीन दिखाया जाता है जहां पर वो टायर था तब वो समझती है कि शायद रूम का ओनर शावर ले रहा है इसलिए वो बाहर से ही पूछती है कि सर अगर आप बिजी है तो मैं बाद में आ जाओ लेकिन अंदर से कोई जवाब नहीं आता लेकिन जब वो लड़की चेक करने के लिए अंदर जाती है तो वहाँ पर वो टायर को देखती है ज़किन अहा रहा था तब वो गुस्से में उस टायर को उठा कर बाहर भैंक देती है क्योंकि उसकी बचे से सारा रूम गंदा भी हो गया था अब इस बाद से उस टायर को अपने इंसल्ट फील होती है उसे काफे घुस्सा आता है इसलिए वो दुबारा से उचकर उस रूम में जाता है इसलिए वो उस रूम अटेंडन को एक्स्पलोड करके मार डालता है और एक बार फिर से टेवी देखने लगता है अब यहाँ उसे उस रूम के अंदर जाता उस हाटेल की ऑनर का बेटा देख लीता है और वो जाकर अपने फादर को इस बारे में इन्फार्म करता है कि एक टायर जो कि जिन्दा है और चल रहा है लिकन उसकी फादर उसके इस बात पर यकीन नहीं करते और उसे वहाँ से जाने के लिए कहते हैं फिर हमें वो दूरबिन वाले लोग दिखाये जाते हैं उन सब की तबियत खराब होने लगती है उनकी पेट में दर्द हो रहा था उन्हें देखकर वो वीलचेर वाला आदमी कहता है कि तुमें जहर दिया गया है यानि जो आस्ट्रिच उन्होंने खाया था उसमें जहर था और इसकी बाद वो सारे लोग वहीं पर ही मर जाते हैं सिवाए उस वेलचेर वाले बुड़े आदमी के क्योंकि उसने वो जहर वाला आस्ट्रिच नहीं खाया था होटिल की बाहिर हम काफी सारे पुलिस को देखते हैं जिसे सुनकर वो कहता है कि बस अब बहुत हो गया अब इस खेल को यहीं पर ही खतम कर दो क्योंकि जो लोग हमें देख रहे थे यानि वो दूर्बिन वाले लोग वो सारे मारे जा चुके हैं ये सब एक ड्रामा था एक खेल था तब ये सुनकर वो इस पुलिस ओफिसर के साथ ही शौक टोचाते हैं कि वो लड़की अपनी जान से चली गई और इस पुलिस ओफिसर को वो खेल का हिस्सा लग रहा है और वो अपने सभी साथियों को कहता है कि तुम मुझे गोली मारके देखो इसलिए वो जिन्दा है तब ये वो पुलिस ओफिसर वहां से कोई बहाना बना कर वहां से चला जाता है और होटल की ओनर के पास आ जाता है और उससे बाते करने लगता है लेकिन वो टायर वहां पर भी आ जाता है और अपनी पावर का इस्तमाल करके उस हर्टल के honor का सर भी explode करके उसे मार देता है अब ये सब कुछ उस police officer की आँखों के सामने हुआ था इसलिए वो समझ जाता है कि ये सच है ये कोई खेल या फिर game नहीं है और वहाँ पर उस tire को भी देख लेता है जो ने tire की direction बताता है कि वहाँ पर गया है वो तब वो लोग उस बच्चे की बात पर यकिन कर कि उसी रास्ते पर निकल जाते है दूसरी तरफ accountant उसी wheelchair वली आदमी की पास जाता है असल में वो उसके लिए खाने का कुछ समान लाया था लेकिन वो आदमी वो काना काने से मना कर देता है और accountant को बताता है कि देखो वो अबे भी आगे बढ़ रहा है असल में वो यहाँ पर उस tire की बात कर रहा था वो अपनी दूरबिन accountant को देता है और उसे कहता है कि वो tire को देखे पिरो टायर चलते चलते एक जगा बढ़ा जक्षा है जहां पर पुराने और पटे हुए तायर को जला रहे थे और यह दिक पिस ब्हूंत भूप definitely उनके साथ भी वही हुआ होगा जो बाकी लोगों के साथ हुआ यानि उनका सर भी explored हुआ और वो मर गई इसके बाद हमें तीन दिन बात का सी निखाया जाता है यहाँ पर बहुत सारे मिल जाता है जो कि बड़े मज़े से टेवी देख रहा था दूसरी तरफ वो पुलिस ऑफिसर और कार वाली लड़की हमें एक वैन में दिखते हैं असल में उन्होंने टायर को पकड़ने के लिए उसके लिए ट्रैब बिचाय था यानि उस टायर को उस रूम से बाहर लाने के लिए उन्होंने उस रूम की बाहर एक डमी रखी होती है जिसमें ایک स्पीकर और एक बॉम लगा हुआ था उस स्पीकर में उस गाड़ी वले लड़की की हवास थी जो कि वैल में बैट कर बोल रही थी ताकि वो टायर को बाहर ला सके और फिर थुड़ी दिर बाद वो बाहर आ भी जाता है लेकिन तब ही वहाँ वो विल्चेर वाला आदमी भी आ जाता है जो पुलिस आफिसर को काफे जोर से कहता है यार तुम लोग क्या हो एक टायर को नी पकड़ सकते इतना असान काम नहीं हो पा रहा तुमसे तब उस आदमी की बात वो टायर सुन लेता है इसलिए वो दुबारा से उस रूम में चला जाता है लेकिन अब उस पुलिस आफिसर को बहुत घुसा आ गया था इसलिए वो अपनी गण लेकर उस रूम में चला जाता है लेकिन जब वो बाहर आता है तो पटा हुआ टायर भी उसके हाथ में था मतलब उस पुलिस आफिसर ने गोली से उस टायर को खतम कर दिया था अब उस टायर को वो उस वीलचेर वाले आतमी के पास भैंक देता है और इसकी बाद वहाँ से जानने लगता है लेकिन तोड़ी दिर के बाद उस रूम से एक साइकल बाहर आती है जिसे देखकर वो वीलचेर वाला आतमी कहता है अरे देखो देखो वो भी मरा नहीं है अभी भी जिन्दा है वो और वो किसी दूसरी चीज़ में आ चुका है लेकिन तभी वो साइकल वाइब रेड होने लगती है और वीलचेर वाला आतमी पूरी तरह से ब्लास्ट हो जाता है इससे हमें इस बात का अंदाजा हो जाता है कि टायर की निस्बस साइकल में ज्यदा पावर है फिर वो साइकल वहां से निकल कर हाईवी की तरफ बढ़ने लगती है फिर वो साइकल यारी वो टायर अपनी पूरी आर्मी बनाने लगता है अब हमें पता चलेगा कि असल में टायर के पासी पावर कैसे आई यानि वो किस तरह से लोगों को मार रहा है यहाँ पर हमें इस टायर का नाम भी पता चलता है इसका नाम रॉबर्ट था असल में कुछ सालों पहले उस पुलिस आफिसर और अकाउंटरट ने एक आदमी को मार दिया था और एक टायर से उसका गला गोड दिया था और उस आदमी का नाम भी रॉबर्ट था और यही वज़बनी कि उस टायर में उस आदमी यानि रॉबर्ट की सौल आ गई और इसलिए उसने अपना बदला लिया और अब वो सिटी में रहने वाले सारी लोगों को मार देगा और यही पर हमारी सेकंड मोवी भी एंड हो जाती है थेंक्यू फर वाच जी